नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया न्यूज पर और मैं हूं आपके साथ स्वाति सिंह। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और भारतीय जनता पार्टी लगातार पूर्व मुख्यमंत्री Digvijaya Singh पर निशाना साधती नजर आ रही है। इसके पीछे एक सोची समझी रणनीति के तहत प्लानिंग करते हुए हमले किए जा रहे हैं, ऐसी बात कही जा रही है। BJP की ये नई रणनीति उसे कितना फायदा पहुंचेगा ये तो वक्त बताएगा, लेकिन समय के साथ-साथ राजनीतिक संगठन अपनी राजनीति में भी लगातार बदलाव करते दिखाई दे रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह से चुनावी मूड में नजर आ रही है। इसके अलावा BJP लगातार अपनी रणनीति में भी परिवर्तन करती दिख रही है। पिछले कुछ दिनों में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के भाषण में लगातार पूर्व मुख्यमंत्री Digvijaya Singh का नाम आया। इसके अलावा BJP के प्रदेश अध्यक्ष विष्णु दत्त शर्मा भी Digvijaya Singh पर हमला बोलते नजर आए। पूर्व मुख्यमंत्री Digvijaya Singh के कार्यकाल का लगातार जिक्र हुआ। भारतीय जनता पार्टी नई रणनीति पर काम करती रही। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान अपने भाषण में कांग्रेस के हमलों का जवाब देते हुए अक्सर नजर आए हैं। कांग्रेस के कार्यकाल में मध्य प्रदेश में तेईस हजार किलोमीटर की सड़कें थीं, जबकि उनके द्वारा 18 साल की सरकार लगभग चार लाख ग्यारह हजार किलोमीटर लंबी नई सड़कों का निर्माण कराया गया। BJP इसी, अ, साफ तौर पर तुलनात्मक दृष्टि से कांग्रेस के दिग्विजय सिंह के कार्यकाल में सड़कों के हाल को लेकर लोगों को सचेत करती रही। ये भी प्रसारित किया जा रहा है कि साल 1996 से लेकर 2003 तक पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह ने मध्य प्रदेश में अपनी सरकार चलाई। उस दौरान बिजली और अन्य मूलभूत सुविधाओं के बीच हाल बेहाल रहा। BJP के प्रदेश उपाध्यक्ष डॉक्टर सीतारमण, अ, मालवीय के मुताबिक Digvijaya Singh का कार्यकाल मध्य प्रदेश के लिए लालटेन युग बन गया। बिजली के मुद्दे पर भी Digvijaya Singh और शिवराज सिंह चौहान की तुलना की जा रही है। BJP है कि बताना चाहती है कि चुनाव विधानसभा, अ, चुनाव 2023 कमलनाथ वर्सेस शिवराज सिंह चौहान नहीं बल्कि Digvijaya Singh वर्सेस शिवराज सिंह चौहान है। पूर्व मंत्री सज्जन सिंह वर्मा के मुताबिक पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ का नाम इसलिए BJP नहीं लेना चाहती क्योंकि कमलनाथ का नाम आते ही उनकी सरकार कैसे खरीद फरोख्त के कर, करते हुए गिर गई, इस बात का भी जिक्र होता है। इन्हीं सब कारणों से भारतीय जनता पार्टी बार-बार मुद्दे और नेताओं के नाम को लेकर राजनीति बदलती रहती है। कमलनाथ और शिवराज सिंह चौहान का आपस में टकराव नजर आता है, लेकिन BJP बार-बार कमलनाथ को हटाकर दिग्विजय सिंह को रखकर शिवराज सिंह की टक्कर दिखा। इस बार भाजपा भले ही कोई भी मुद्दा लेकर आए, लेकिन भ्रष्टाचार और बेरोजगारी के साथ-साथ महंगाई मध्य प्रदेश की साढ़े सात करोड़ जनता का सबसे बड़ा मुद्दा बन चुकी है।
ऐसे में कमलनाथ बार बार अपनी सरकार को प्रूव कर रहे हैं, बार बार BJP को साफ तौर पर बताना चाह रहे हैं उनकी सरकार में क्या कुछ मध्य प्रदेश को मिला है और हम क्या दे सकते थे, हमने क्या दिया है, हम क्या देंगे। लेकिन ऐसे में शिवराज सिंह चौहान BJP लगातार Digvijaya Singh को सामने रखते हुए तमाम खामियां गिना रही है और कमलनाथ को दरकिनारे कर रही है। ऐसे में कमलनाथ को दरकिनारे करना BJP के लिए कितना फायदेमंद है, ये साफ तौर पर चुनाव में आने वाले वक्त में पता लगेगा, क्योंकि दिग्विजय सिंह के साथ टकराना BJP को आसान लग रहा है। क्या कमलनाथ BJP के लिए एक साफ तौर पर एक टक्कर देने वाले प्रतिनिधि साबित होने वाले हैं, इसलिए BJP साफ तौर पर कमलनाथ को किनारे कर रही है? आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अभी के लिए मेरे साथ बस इतना ही, देखते रहिए इंडिया न्यूज। धन्यवाद।